दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान IRGY यानी कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। तो उसमें दोस्तों राजस्थान के क्या है कि प्रत्येक ज़िले से वैकेंसी निकाली जा रही। ये जो योजना है इसका मतलब ये है कि जो गाँव में जो मनरेगा यानी कि नरेगा का जो रोजगार मिलता है सौ सवा सौ दिन का, उसी की तर्ज पर जो शहर के जो लोग हैं, जो नगर पालिका, नगर परिषद या नगर निगम के जो लोग हैं, जो शहरी लोग हैं, उनको भी इसी तर्ज पर रोजगार दिया जाएगा राजस्थान, पूरे राजस्थान में जो शहरी एरिया हैं उनमें। तो उसी के लिए इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना लाई गई है राजस्थान सरकार के द्वारा। अब जब ये योजना लाई गई है तो इसके संचालन के लिए कर्मचारी चाहिए होंगे। तो क्या है कि सरकार ने प्रत्येक जिला जिला कलेक्टर्स को इसका समन्वयक बनाया है और उनके द्वारा जो है भर्ती निकाली जा रही है इस योजना के संचालन के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, पाली, जालोर, बीकानेर, नागौर, दौसा और गंगानगर, इन छह जिलों से और यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं। ठीक है, अगर आपने पहले जून के महीने में, ध्यान से सुने, जून के महीने में अगर आपने इन ज़िलों से आवेदन कर दिया था तो आपको पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप पहली बार फॉर्म भर रहे हैं तो इनका फॉर्म लगा सकते हैं। तो छः ज़िलों का जो है अपडेट आप लोगों को देने वाले हैं कि कब फॉर्म भरे जाएंगे। योग्यता मैं आपको एक ही बार बताऊंगा, उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ उस ज़िले की पोस्टें और डेट्स ही बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो आइए बताते हैं आप लोगों को। सबसे पहले दोस्तों दौसा देखिए, यहाँ पर दौसा ज़िले का है ये। इसमें देखिए कनिष्ठ तकनीकी सहायक की पोस्ट है और कनिष्ठ तकनीकी सहायक के लिए पूरे राजस्थान के जितने भी ज़िलों से ये वैकेंसी निकली है उसमें यही है कि सिविल इंजीनियरिंग में आप या तो बीटेक हों और या फिर दोस्तों पॉलिटेक्निक हों। ठीक है, यानी कि कनिष्ठ तकनीकी सहायक के लिए वेतनमान इसका पूरे राजस्थान में सेम है, प्रत्येक ज़िले से बीस हज़ार रुपये इसका रहने वाला है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों इसकी पोस्ट दौसा से हम बात करें ग्यारह हैं। जो लेखा सहायक है उसके लिए बीकॉम चाहिए, बीकॉम बीकॉम हो या फिर सीए इंटरमीडिएट हो, छः पोस्ट हैं। इसके लिए बीकॉम से भी सब ज़िलों से जो है बारह हज़ार ही वेतन है। एमआईएस मैनेजर नाम की पोस्ट है जिसके लिए बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कि बीसीए रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन है, छः पोस्ट है, इसका वेतन भी कितना है दोस्तों बारह हज़ार रुपये। ठीक है, अब यहाँ पर शहरी रोजगार सहायक, इसमें ग्रेजुएशन आप लोगों के पास होना चाहिए, स्नातक plus R S C I T. ठीक है, R S C I T भी होना चाहिए, तो ये आप लोगों के लिए होना चाहिए। इसमें साढ़े सात हज़ार रुपये आप लोगों को मिलेंगे और बारह यहाँ पर दौसा से पोस्ट है। अब दो दौसा का जो फॉर्म है वो आप लोगों को अपने स्वयं शैक्षणिक अनुभव जाति प्रमाण पत्रों के साथ दिनांक बाईस सात दो हज़ार बाईस तक कार्यालय समय में कार्यालय नगर परिषद दौसा कमरा नंबर दो में व्यक्तिगत अथवा डाक के जरिए भिजवाया जा सकता है। तो दौसा का जो फॉर्म है सत्ताईस जुलाई तक, कितने जुलाई तक? 27 जुलाई तक भेज सकते हो। किस तरीके से? अगर आप लोग खुद जा कर के जमा करा रहे हैं तो नगर परिषद दौसा में कमरा नंबर दो है, उसमें जमा कराना है और डाक से भी भेज सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर है। एक और चीज़ कहना चाहूँगा, कल एक वीडियो मैंने अपलोड किया था चैनल पे, आप लोगों ने देखा भी होगा, उसमें दोस्तों मैंने स्वास्थ्य और काफ़ी सारे एफिडेविट्स के बारे में बताया था। तो अब देखिए आप लोगों के सामने नई विज्ञप्ति है, इसमें कहीं मेंशन नहीं किया गया। अगर आप वो लोग नहीं भी लगाते हैं एफिडेविट्स वगैरह, जो संतान संबंधी मांगा था, नशा नहीं करने का मांगा था और एक और भी मांगा था, तो वो अगर आप लोग नहीं लगाना चाहें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको लेकर के टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि नई विज्ञप्ति भी ये है दोस्तों। देखिए संशोधित विज्ञप्ति है ये, पहले के जितने भी नोटिफिकेशन थे उसमें आप लोगों को सब जगह मिलेगा कि ये लगाना है वो लगाना है, लेकिन नए नोटिफिकेशन में ये सारी चीज़ें हटा दी गई हैं, ठीक है। एज यहाँ पर देखिए इक्कीस से चालीस वर्ष होनी चाहिए एक छः दो हज़ार बाईस तक, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए कनिष्ठ तकनीकी सहायक के पद हेतु 80 प्रतिशत पद डिग्रीधारियों से और 20 प्रतिशत पद डिप्लोमाधारियों से, यानी कि जो बीटेक होगा उसको ज़्यादा लेंगे और जो पॉलिटेक होगा उसको 20 प्रतिशत लिया जाएगा। इसकी जो नियुक्ति है 31 मार्च 2023 तक होगी और इससे भी आगे बढ़ाई जाएगी, इसमें कोई टेंशन नहीं है दोस्तों, ठीक है। और ये आप लोग इसका फॉर्म भर करके जमा करा सकते हैं। एक अभ्यर्थी द्वारा केवल एक पद के लिए आवेदन प्रस्तुत किया जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पर दौसा की गाइडलाइन है, एक पद के लिए सिर्फ आप एक ही पद के लिए आवेदन कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि पांच पद हैं तो पांचों पदों के लिए आवेदन कर दिया, ये भी ध्यान रखने योग्य चीज़ है। इसमें ना आपको कोई फ़ीस वगैरह देनी है। और जो शहरी रोजगार जो सहायक है इसके लिए स्नातक प्लस आर एस सी ज़रूरी है। आपकी जो मेरिट बनाई जाएगी वो सिर्फ ग्रेजुएशन की परसेंटेज के आधार पर बनाई जाएगी, आर एस सी का इससे कोई प्रावधान नहीं रखा गया है। दूसरा दोस्तों जो है ज़िला गंगानगर है, तो गंगानगर के भी आप फॉर्म भर सकते हो छब्बीस सात तक, ठीक है। छब्बीस जुलाई इसकी भी है और इसमें भी यही पद मांगे गए हैं, ठीक है। कनिष्ठ तकनीकी सहायक, लेखा सहायक, एम आई एस मैनेजर, शहरी रोजगार सहायक, चार तरीके के पद हैं। योग्यता सेम है सब में, सिविल अभियांत्रिकी में डिग्री डिप्लोमा, ठीक है। ये पोस्ट हैं आप लोगों के सामने, ये गंगानगर का है। अगला जो ज़िला है ये गंगानगर का जो फॉर्म है आप लोगों को सत्ताईस जुलाई छब्बीस सात तक भेजना है, ठीक है दोस्तों। और अब उसके बाद का जो ज़िला है वो देखें, ये देखिए यहाँ पर बीकानेर का है, बीकानेर से भी आप लोग देखें, ये देखिए कनिष्ठ अभियंता, सिविल अभियांत्रिकी में डिग्री या डिप्लोमा और लेखा सहायक, एम आई एस मैनेजर की, शहरी रोजगार सहायक, मशीन विद्यमान, मल्टी टास्क वर्कर। और इसमें अगर आपने कनिष्ठ वरिष्ठ तकनीकी सहायक के लिए आवेदन कर दिया तो निरस्त हो गया है। और इसके लिए आप लोग जो बीकानेर का जो फॉर्म है उसके लिए इन्होंने फ़ोन नंबर भी दिया है। अभिराज सिंह भाटी कनिष्ठ लेखाकार हैं ये, इनके फ़ोन नंबर दिए गए, आप इनसे बात कर सकते हो आपको अगर इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए। और ये बारह सात से सत्ताईस सात तक, सत्ताईस जुलाई ही बीकानेर के फॉर्म की डेट है। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को ये जो बीकानेर का जो फॉर्म है ये इस वेबसाइट पर मिलेगा W W dot Bikaner M C dot O R G. ठीक है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन एम सी का मतलब है। तो ये बीकानेर का फॉर्म है, सत्ताईस सात तक भरा जाएगा। नागौर का भी है, देखिए आप लोगों के सामने ये नागौर की पोस्ट है। शहरी रोजगार सहायक की छत्तीस पोस्ट है नागौर से। ये यहाँ पर सत्रह हैं, किसकी सत्रह लेखा सहायक की और कनिष्ठ तकनीकी सहायक की इकतीस हैं। नागौर का जो फॉर्म है वो भी आप लोग पच्चीस जुलाई तक भर सकते हो। कितने जुलाई तक? पच्चीस जुलाई तक। W W dot Nagaur dot Rajasthan dot G O V dot in पर इस इस फॉर्म का आप बारे में आप लोग पता कर सकते हैं। इसका विज्ञापन जो है, फॉर्म का जो फॉर्मेट है वो प्राप्त कर सकते हैं। और जिस भी ज़िले से आप लोग हैं दोस्तों, देखिए आप हमें लगातार कमेंट्स करते रहते हैं या फेसबुक पेज पर भी मैसेज करते रहते हैं, तो आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि आप जिस भी ज़िले से हैं उस ज़िले का नाम सबसे पहले लिखें, उसके बाद डॉट लिखें, उसके बाद राजस्थान लिखें, उसके बाद डॉट लिखें, फिर जी ओ वी लिखें, फिर डॉट लिखें, फिर इन लिखें। जैसे ही आप मान लीजिए भैया नागौर का यहाँ पे दे रखा है, मान लीजिए आप अलवर से हैं तो अलवर डॉट राजस्थान इस तरीके से फिर dot G O V dot in लिख के तो आप उस ज़िले की वेबसाइट पे चले जाएंगे और वहीं से ये सारी चीज़ें मैं ले रहा हूँ आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूँ, तो आप लोग खुद भी चेक कर लिया करें इस चीज़ों को। अगला जो ज़िला है दोस्तों जालोर है। जालोर के फॉर्म भी आप लोग देख सकते हो, हालांकि इसमें पद बहुत कम है, लेकिन आप लोग देखें आपके सामने है जालोर का जो फॉर्म है और इसके फॉर्म की भी डेट है छब्बीस सात। इसमें आप लोग भेज सकते हो। अधो हस्ताक्षरकर्ता व्यक्तिगत कार्यालय के माध्यम से यहाँ पर ये कराए जा चुके हैं। जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया था अब उनको आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है और ये आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, व्यक्तिगत यहाँ पे जमा कराना होगा। ये जो जालोर का जो फॉर्म है सत्ताईस छब्बीस तारीख इसकी लास्ट डेट है। ये पाली का रहा आपके सामने, तो पाली का जो फॉर्म है वो देखिए दोस्तों आप लोग, ये पाली के जो फॉर्म है वो तेरह सात से लेके और अट्ठाईस सात तक भिजवा सकते हैं पाली में व्यक्तिगत या डाक द्वारा, या फिर दोस्तों ईमेल आईडी पर भी भिजवा सकते हैं। जो दूर के लोग हैं वो डाक वगैरह का उपयोग ना करें, जिनको भरना है वो सबसे बेहतर है। जिसमें डा ईमेल के माध्यम से मांगा जा रहा है वो ईमेल के माध्यम से, जिस तरीके से पीडीएफ हमने बना रखी है इन सभी भर्तियों की, इस तरीके से पीडीएफ बना करके फॉर्म को भर कर उन सबके फ़ोटो लेकर के उनका एक पीडीएफ बना करके इस पर मेल भेज सकते हो। दूर के जो अभ्यर्थी हैं वो जाने की या फिर वहाँ आप लोगों को डाक में पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग मेल के माध्यम से अपने मोबाइल से ही पहले भर लीजिए फॉर्म को, फिर मोबाइल में उसका फ़ोटो ले लीजिए और फिर उसको मेल कर दीजिए जिन ज़िलों में मेल से मांगा जा रहा है उसमें, ठीक है। तो पाली वाले में आप लोग मेल से भी भेज सकते हो, तो मेल ही आप लोग यूज करिए, इसमें डाक का या फिर वहाँ जा कर के जमा कराने की आपको आवश्यकता नहीं होगी। ये ये फॉर्म है जो अट्ठाईस सात तक आप लोग भर सकते हो, ठीक है। तो यही थी जानकारी, पाँच छः ज़िलों का अपडेट दे दिया, इससे पहले चार पाँच ज़िलों का और दे चुके हैं। जो भी ज़िले आएंगे दोस्तों समय लगेगा जो, तो आप लोगों तक ये जानकारी सारी मिल जाएंगी। तमाम जो फॉर्म की जो फॉर्मेट है वो मैंने टेलीग्राम पे डाल रखा है। टेलीग्राम पे 10 जून से लेके और 17 जून तक की पोस्ट आप लोग चेक कर लीजिएगा। वहाँ पे तमाम जो चीज़ें हैं आप लोगों को सम, तमाम ज़िलों के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, ठीक है। और एफिडेविट के बारे में बताया था, वो लगाने की आवश्यकता अब रही नहीं है, क्योंकि नया नोटिफिकेशन जो देखा था उसमें ऐसा ही मेंशन किया गया कि ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है उसकी, ठीक है। जिन्होंने लगा दिया तो भी कोई बात नहीं है, नहीं लगा रहे तो भी कोई बात नहीं है, फॉर्म रिजेक्ट वगैरह नहीं होगा। तो ये जानकारी थी। तमाम जो अपडेट्स हैं टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। फेसबुक पेज को भी फॉलो करें, वहाँ पर भी मैं अपडेट्स करता रहता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।